गाईस आज हम पालक और मशूर दाल बनाने जा रही हैं तो चलिए देख लेते हैं कैसे बनाते हैं सबसे पहले हमें गाईस के एक प्रेसर कुकर लेना है इसमें हमें डालना है एक बड़ा चमच सरसो का तेल आप कोई भी कुकिंग आयल ले सकते हैं तेल को अच्छे से हमें गरम होने देना तेल गरम हो चुका है अब हम इसमें डालेंगे एक बड़ा साइक का कटा हुआ प्यास पांच से दस कली लहसुन के दो हरी मिर्स जिसे हमने टुकडे में काट लिया हैं इन सभी इडिलेस के हमें तील में डाल देना है और इसी शौक हमें तक हमें गरी लिया है जब तक अपना प्यास भूं रहा है तब तक हम पालक को काट लेती हैं यहां पे हमने पालक को काट लिया है अब चलिए हम दाल को धो लेते हैं हमने यहां पे अपना दाल भी धो लिया अब चलते हैं कूकर के पास तो आप देख सकते हैं कितना बढ़िया प्यास लहसुन में चुण चुका है इसमें हम दाल को छोड़ देंगे दाल के साथ ही हम कुछ मसाला इसमें एड़ करेंगे तो यहाँ पे हम एक चमस खर्दी पॉडर डाल रहे हैं एक चमस धनिया पॉडर डाल रहे हैं एक चमस लाल मीच पॉडर डाल रहे हैं और साथ में हम आधी चमस गरम मसाला भी डाल ले रहे हैं अब हम इसे कुछ मीनर के लिए भून लेंगे प्याज के साथ में तो आप देख सकते हैं प्याज के साथ हमारा दाल ही अच्छे से भून चुका है और मशाला भी भून चुका है अब हम इसमें जो कटा हुआ पालक है इसे छोड़ देंगे और 2-3 मिना तक इसे भी भूल लेंगे तो यहां पर हमने डाल के सांथ पालक को अच्छे से भूल लिया है आप देख सकते हैं पालक का पता भी नहीं चल रहा है अब हम इसमें डालेंगे पानी पानी हम दाल पकने के लाएक ही डालेंगे यानि कि जितने में अपना दाल अच्छे से पक जाए अच्छे से मिक्स कर लेंगे अब हम लिट लगा के इसे तीन से चार हिशी तक पका लेंगे यानि कि दाल अपनी अच्छे से गल जानी चाहिए फिर हम आपको दिखाते हैं तो गाइस आप देख सकते हैं अमारा मसूर दाल पालक तैयार है इसे आप अच्छे से गोट्री जी और तरका डाल देखाएं बहुत ही मज़ेदार रेश्पी है तो फ्रेंड्स इस मसूर दाल पालक की रेश्पी को आप लाइक, सब्सक्राइब और शेयर जरूर कीजिए कॉमेंट बॉक्स में अपना सुछाओ जरूर लिए धन्यवाद